हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। और ये मॉर्निंग भी नहीं है, मॉर्निंग से थोड़ा ऊपर आगे का टाइम है। तो मैं हूँ अभी अपनी किचन में और किचन की विंडो से ही मैं बाहर इस तरह से देखती रहती हूँ। तो सोचा आज आप लोगों को भी ये दिखाऊँ कि मेरे यहाँ से बाहर का नज़ारा कैसा दिखता है जब मैं किचन में काम कर रही होती हूँ। और किचन में आज मैं आई हूँ स्पेशल चीज़ बनाने के लिए, जो मुझे बोला गया कि काफ़ी टाइम से मैंने नहीं खाई है तो मुझे खिलाया जाए। तो मैंने कहा चलिए आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ कि आज मैं क्या बनाने जा रही हूँ। और सुबह का टाइम है तो आज पता चला कि कुछ काम भी लगना है तो फटाफट से ये चीज़ बन जाएगी। रात को ये मैंने साबूदाना रखा हुआ था, इसे सोख करके छोड़ दिया था। तो आज हमारे मिस्टर को जो है साबूदाने की खाने की इच्छा हुई है तो उन्होंने खाने के लिए खीर मांगी है। तो ये मेरी खीर बन के तैयार है। बहुत थिक नहीं बनाई है मैंने, थोड़ा पतली रखी है और इसमें कस्टर्ड मिल्क भी मिला दिया है। तो अब सर्व कर लेते हैं और इनको दे देते हैं और पूछते हैं कि टेस्ट कैसा है। तो मैंने बस इसको चमचे से हिलाकर और बाउल्स में इस तरह से सर्व कर दिया था और इसको रखूँगी अब ठंडा होने के लिए ताकि ये डायरेक्ट पिया जा सके। और आज कुछ इतने जो काम हुआ था ना, इन्होंने इतने दिनों के कपड़े मेरे लिए छोड़ रखे थे, इन सबको मुझे वॉश करना है। तो ये है वो कपड़े जो अभी मैंने नीचे छोड़ रखे हैं। इसमें कलर वाले भी हैं, वाइट भी हैं और कुछ एक दो कर्टन हैं। अभी मैंने फ़िलहाल वाइट वाले कपड़े डाले हुए हैं और इसके बाद बाकी के जो कलरफुल कपड़े हैं उनको मैं इसमें डाल दूँगी और उसके बाद लास्ट में जो कर्टन है उनका नंबर आएगा। तो इसको मैं बस वॉश करती हूँ और छोड़ दूँगी। अब इसके बाद मैं बाहर का भी साथ साथ काम देख रही हूँ खाने पीने का, तो वो भी मैं बनाती रहूँगी। और आज काफ़ी दिनों के बाद मशीन लगी है, ये लगभग हो गया होगा दस दिन। इस बीच मैंने कोई मशीन नहीं लगाई, जब तक कि कपड़ों का ढेर नहीं होता मैं मशीन नहीं लगाती हूँ। अब इधर जबकि ये हमारे त्योहारों का टाइम आने वाला है, घर की साफ़ सफाई भी लगी है, तो सर्दियों में थोड़ा ज़्यादा जल्दी जल्दी मशीन का यूज़ होता है, इतना गर्मी में नहीं हो पाता है। आई तो थी खाना बनाने के लिए, पर यहाँ देखा तो जिनका काम लगना था वो आ चुके थे, तो खाना बनाना मेरा अब कैंसिल हो गया। उन्होंने कहा सिर्फ काम देखो अभी।
इनसाइड वो जो साइड में लगता है। हाँ हाँ खाली करवा
इसमें वो अर्ली भी लगानी है।
खाली है अच्छा बंद करने वाला ऐसा लगवाना है?
हाँ।
हम्म हम्म हम्म।
बंद करने वाला ऐसा।
हाँ,
वो भी लगा दूँगा।
मतलब बाहर से लॉक हो जाएगा ना वो, कैसे होता है?
वो अंदर बाहर से दोनों तरफ़ से ऐसे होता है। ऐसे घुमाने वाला होता है ना दरवाजे पे वो।
हाँ हाँ, कराना तो पड़ेगा ना वो।
वो अंदर से भी इस्तेमाल हो जाता है और बाहर से भी।
अरे यार ताले की व्यवस्था हो सकती परमानेंट ताला चाबी ला लें हो जाए।
ये आज हमारे घर में जिस काम की बात कर रही थी मैं, अभी ये इनको ही आना था, इनसे बात की थी कबीर ने कल में, तो ये आज आए हैं। इसका जो काम है वो है वेल्डिंग के काम के लिए इनको बुलाया है और ये हमारे जो सबसे पहला काम था हमारा था एक घर में PCO जो चला करता था। कभी बहुत पहले जिन लोगों ने PCO से कभी कॉल वगैरह किए होंगे तो उनको याद होगा कि जब तक मोबाइल नहीं हाथ में आए थे तब तक हमें PCO की कितनी ज़रूरत पड़ा करती थी। तो ये वो बूथ था कि जिसमें जब अभी तो क्या है कि मोबाइल से आदमी दूर चला जाता है, अलग कमरे में चला जाता है, किसी से प्राइवेसी अगर चाहिए उसे तो पर्सनल बातों के लिए अलग चला जाता है। लेकिन पहले क्या था कि आदमी को जब प्राइवेसी चाहिए होती थी, बूथ पर आते थे और इस तरह का ये बूथ होता था जो रखा होता था जिसके अंदर वो बैठकर कनेक्टिंग फ़ोन से आसानी से अपनों से कुछ पर्सनल बातें किया करते थे। तो ये उस टाइम का बूथ है। तो हम लोगों को अपने इस बिज़नेस के आखिरी इस निशानी से बहुत लगाव था और मैंने इसे तोड़ने से इनकार कर दिया था। ये लगभग बीस साल पहले का है। बीस साल पहले ये बिज़नेस हुआ करता था और तब लंबी लंबी लाइनें लगा करती थी। सुबह चार बजे मैंने खुद इतने सालों तक इसमें मेहनत की है तो मुझे बहुत ज़्यादा एक भावनात्मक लगाव कह लीजिए उस टाइप का था कि सब कुछ ख़त्म हो चुका है, लेकिन ये एक ऐसा वो है जिसे मैं रखे हुए थी, बस इसमें कुछ एक दो सामान छोड़ रखे थे और इसको मैं कह रही थी कि नहीं तुड़वाऊँगी नहीं, इसको ऐसे ही रहने दीजिए। याद तो रहेगा हमेशा अपने आगे आने वाली जनरेशन को दिखाने के लिए कि कभी इस तरह के बूथ भी चला करते थे जो हमने रखा हुआ है। तो वरना उनको पता कैसे चलेगा कि वो हमेशा से मोबाइल देखेंगे तो ये कैसे पता चलेगा कि भाई पहले फ़ोन कैसे किया करते थे, कैसे बात होती थी। तो हम लोगों के दिमाग में होता है ना कि कई बार खुराफात आती है बहुत सारी चीज़ों को लेकर, तो हम लोग एक तो लगाव भी रखते हैं और इस तरह की बातों से जो है कोई चीज़ तोड़ नहीं पाते हैं। तो ये आज हमारे दिल के टुकड़े हैं जो आपको दिखा रही हूँ कि अब ये कभी इनसे बहुत दिल जुड़ा हुआ था और हम लोगों ने सुबह उठकर चार चार बजे से रात के बारह एक दो दो बजे तक इतनी मेहनत की कई कई घंटे बिना सोए कि आप लोगों को बता नहीं सकते और उसके ये टुकड़े होते आज देख रहे हैं हम लोग। PCO होना उन दिनों अपने आप में एक बहुत बड़ी बात हुआ करती थी कि किसी के घर में PCO है।
डिज़ाइन बन जाएगा अंदर से जो है ना वो लगा देंगे चद्दर। डिज़ाइन सा बन जाएगा इसका। बाकी कहोगे तो निकाल देंगे।
आजकल ब्लॉगिंग बहुत चलती है ना।
ये सही कर रहे हैं।
आंटी करती है। यूट्यूब पे।
अच्छा। जब बनाते हो ना जब कटिंग करोगे ना इसको जब बनाना वीडियो।
हाँ तब भी बनाएँगे पूरा बनाएँगे।
अच्छा।
दुकान तो बनानी पड़ेगी सर आपको दोबारा।
हैं?
मैंने बोला था शीशा संभाल कर निकालना, मुझे ये कहीं पर इस्तेमाल करना है। तो इन्होंने बहुत संभाल कर निकाला, बहुत अब देखना भी।
आया आया। आगे करवा लेना
ये पूरा आ गया भाई।
ओहो। ये तो बोल गया सर।
क्रैक हो गया? चलो निकाल दो जो भी है।
ले भाई।
चलो बहुत प्यार से पकड़ना पड़ेगा।
हाँ।
ये ग्लास हो चुका है क्रैक।
हम्म।
अंदर लगा रह गया क्या?
इधर यहाँ से नीचे से मारा।
नीचे से।
रुक जा रुक जा बाबा रुक जा।
अब दो टुकड़े हैं एक एक करके निकालो। एक हाथ लगा लो। इसको पहले इसको आधा रख दो पहले।
मैं तो
इसको ऐसा होना तो हुआ तो कुछ नहीं यार लेकिन नाकामयाब रह गए।
चलो फिफ्टी परसेंट तो सफल हो गए।
कोशिश तो इन्होंने अपनी पूरी की थी कि शीशे को सेफ़ निकाला जाए, लेकिन बेचारे जितना कोशिश कर सकते थे, पर खुद ही भी उनको अफसोस हुआ कि हमने शीशा तोड़ दिया।
क्या भाई इसको क्या बोलेंगे लोहा मट्टी।
तो हमारे पहले रोज़गार की यादें, जो आखिरी याद थी, वो भी इतिहास के पन्नों में आज दफन होने जा रही है और अपनी आँखों से उस चीज़ को मिटते हुए देख रही हूँ। जैसे होता है कभी कोई सी चीज़ का कभी तो अंत आता ही है, हर चीज़ का कभी अंत हो जाता है, तो होना ही था, कभी तो होता, हमारे सामने हो गया या हमारे बाद कभी होता। तो ये चीज़ सोचकर कि चलो इसको हटाया जाए, सामने रखा अच्छा भी नहीं लगता था और इसे हटाना था, बस जिद से रखा हुआ था। तो आज इसको हटाकर बोला गया इसको तोड़ फोड़ कर आप मिटा दीजिए, रख दीजिए, इसका आधे पार्ट का तो उन्होंने बोला गेट बना देंगे। PCO में जब हुआ करते थे तो चार तरह के रेट चला करते थे, कॉलिंग रेट जो होते थे। तो सुबह पाँच बजे छः बजे कॉल करने वालों का अलग टाइम होता था। सुबह पाँच बजे सबसे ज़्यादा लोग आते थे। आठ बजे के बाद उसकी कॉल दर बढ़ बढ़ जाती थी। दस बजे के बाद अलग होती थी, फुल रेट लगते थे। और जब शाम होती थी ना, शाम को आठ बजता था जब, तो आठ बजे से फिर रेट कुछ कम हो जाते थे और रात को ग्यारह बजे के बाद फिर वन फोर्थ रेट लगा करते थे। इस तरह से कॉल दर चला करती थी। आजकल के लोगों को ये चीज़ पता ही नहीं होगी कि कॉल भी कितने तरह की होती थी। एक फुल रेट पर पल्स चला करती थी जिसे पल्स बोला जाता था, फिर हाफ रेट होता था, फिर वन थर्ड रेट होता था और वन फोर्थ तक आता था रेट। तो वन फोर्थ में ये होता था कि जो कॉल करने वाले कस्टमर होते थे उनको काफ़ी देर बात करने को मिल जाता था और जिनको बहुत ही इमरजेंसी में कॉल करना हुआ करता था तो वही लोग फुल रेट में आकर कॉल करते थे। उसके अलावा कोई भी नज़र नहीं आते थे। तब तब तक लोग या तो बहुत पैसे वाले लोग होते थे वो फुल रेट में बात कर पाते थे और या फिर बहुत ही मजबूरी वाले लोग जो होते थे जिनको ये लगता था कि हम भाई पाँच सेकंड में बात कह लेंगे या दस सेकंड में, उसमें ही उनका काफ़ी हो जाता था पैसा। तो आज के व्लॉग में मैं ज़्यादा कुछ तो नहीं दिखाऊंगी क्योंकि आज मुझे यही ड्यूटी दी गई कि आप यहाँ पर बैठी रहेंगी, किसी भी सामान की ज़रूरत होती है तो मुझे लाना पड़ता है, तो इसलिए आप यहाँ पर बताती रहना इन लोगों को और मैं सामान लाता रहूँगा। तो मैं आज पूरा यहाँ पर बैठकर रिकॉर्डिंग कर रही हूँ, तो और कोई काम तो होने से रहा। जो कपड़े मैंने धोने को लगा रखे थे वो भी मशीन अभी मैंने ऑफ़ कर दी है कि सीधा आप शाम को ही कपड़े धुलेंगे या रात को मैं धो लूँगी। तो सब काम मैं छोड़ चुकी हूँ अभी इन लोग भैया लोगों के पास बैठकर मैं ये बस कुछ देना है बताना है तो वही सब कर रही हूँ। बीच में इनको चाय भी दे दे दी थी मैंने और इनको ही मैंने दौड़ाकर समोसा भी मंगवाया था कि जाकर समोसा लेकर आए, तो तब मैंने चाय बनाई। तो मुझे भूख लग रही थी, मैंने भी समोसा खाया, इन लोगों को भी समोसा खिलाया। तो आज का जो दिन का खाना था ना, जो खीर खाई थी बस उसके बाद समोसा ही हुआ है और कुछ नहीं। मैं काम तो करा रही थी पर मैं खुद को भी दिखा रही हूँ कि मुझे मतलब मन में बहुत सारी बातें उस दौर की चल रही थी। तो मैं बैठे बैठे इसको देखती रही, रिकॉर्ड करती रही और सोच रही थी उस टाइम उन दिनों को, कब इतना टाइम हमारा निकल गया और हम क्या थे, कहाँ से कहाँ तक आ गए हैं, वो सारी चीज़ें मेरे दिमाग में चल रही थी। फिर सोचा कि अब आज क्या दिखाना, यहाँ बैठना ही है बस। और अपने PCO के टाइम का जब फर्स्ट डे हमारा शुरुआत हुआ था, एक एक चीज़ हम लोग याद कर रहे थे बैठकर। जब बीच बीच में कबीर आ जाते थे, फ्री होते थे ना, तो हम लोग उन दिनों की यादों को ताज़ा कर रहे थे आज के दिन। तो तो ये लगभग हर पल्ला इसका अलग हो चुका है, टूट ही चुका है और ये बस इसको तोड़ते जा रहे हैं, एक एक पल्ले को अलग करते जा रहे हैं। और आप लोग ये बताइएगा कि आप लोगों ने PCO में किस किस ने जाकर कॉल की है और कितने लोगों को PCO के बारे में पता है। वैसे PCO का फुल फॉर्म तो शायद यही होता था, पब्लिक कॉलिंग ऑफिस, ऐसा कुछ था। आज के टाइम में तो मैं खुद मोबाइल यूज़ कर रही हूँ, स्मार्टफ़ोन यूज़ कर रही हूँ, तो सोचती हूँ कि यार क्या दिन थे वो और क्या ये पूरा कंप्यूटर हाथ में लेकर बैठी रहती हूँ, सारे काम मैं इस पर करती रहती हूँ आसानी से। हाँ, और सिर्फ इसको कि पहला हमने बिजनेस जो शुरू किया था इसलिए इससे इतना लगाव था। और ये कोई दूसरा ही आ गया था, वो सुबह वाले लड़के तो बस चाय और समोसा करके निकल गए थे, इनको किसी और को भैया को भेजा था।
और ये तैयार हो रहा है इसके दो पल्ले से एक गेट, क्योंकि ये सामने वाला हमारा हाफ़ गेट लगा है तो हमें एक तो दिमाग में ये आ रहा था कि इसमें ही गेट इससे तैयार करवा के एक अगर आधा पल्ला हम और तैयार करवा लेते हैं तो हमारा ये एक बड़ा गेट खुल जाएगा। क्योंकि ये लोगों ने बोला आप ये सामने से जो जिसको स्टोर रूम की तरह यूज़ कर रहे हो आप, एक छोटी सी दुकान ही थी वो भी चलाया करते थे हम, ये कोने में है, और इन्होंने बोला इसको हटा के आप बड़ा करवा लो तो ये गेट यहाँ लगा देना बाहर। तो वो भी ठीक आइडिया है, लेकिन कब तक होगा, करेंगे नहीं करेंगे ये डिपेंड करता है टाइम पर कि हम क्या कर पाते हैं और क्या नहीं। तो अभी सब कुछ टाइम पर ही छोड़ रखा है, बस चलती रहती है ज़िंदगी, ऐसी ही है हमारी। देखिए आज का व्लॉग तो उतना बेहतर नहीं होगा, ऐसा मुझे लगता है लोगों को शायद पसंद ना आए, क्योंकि इसमें मैंने सिवाय इस एक काम के तो कुछ ज़्यादा कुछ शेयर किया भी नहीं है। तो लेकिन मैं ये कहना चाहती हूँ फिर भी कि आप लोग अगर देख रहे हैं, यहाँ तक पहुँच गए हैं देखते हुए मेरे वीडियो को, तो सब्सक्राइब करके ही जाइएगा, ये आपके लिए बिल्कुल फ्री है और फैमिली फ्रेंड्स में शेयर कर सकते हैं और एक लाइक भी छोड़ सकते हैं और चाहे तो डिसलाइक भी छोड़ सकते हैं। इन बेचारों ने अपने जो hammer लाए थे ना, उससे इतनी तोड़ फोड़ करी, पटका पटकी कि इनके hammer की जो लकड़ी थी वही टूट गई। अब इनको खुद उसको जोड़ने के लिए उसको घिसाई करके ठोकना पड़ रहा है, ठीक कर रहे हैं। कह रहे हैं भैया इतना मजबूत लोहा था ना इसका, इतना मजबूत हमने उम्मीद नहीं की थी, सोचा भी नहीं था। और आजकल ऐसा लोहा मिलता भी नहीं इतना मजबूत, इतनी मोटी चादर जो आती है लोहे की, वो कह रहे हैं आजकल तो किसी ने ख़रीदना ही बंद कर दिया है लोहे को। ऐसा लोहा बहुत महंगा है और इतनी मोटी चादर कहीं नहीं मिलती है, कोई ले ही नहीं पाता है जितना मोटे चादर का तब का ये बना हुआ है लोहा। एक तो मेरी सफाई वैसे भी कंप्लीट नहीं हो पा रही थी घर की, और अब एक ये आज एक नया तमाशा फैल चुका है घर में, तो इससे इतना कचरा गिरा है लोहे का, जो जंग वगैरह था ना, जिसे वो कह रहा था ये लोहा मिट्टी है, वो लोहे की मिट्टी बता रहे हैं कि देखिए कितने किलो तो ये गिरी, बस इसमें वज़न ज़्यादा है और रियल जो मिट्टी होती है उसमें इतना वज़न नहीं होता है। तो बहुत सारा कचरा तो इन लोगों ने फैला दिया। मैं यही सोच रही हूँ कि एक तो इससे मतलब क्या करूँ, क्या समझ ही नहीं आता, आजकल तो दिमाग ऐसा हो रखा है, घर के काम, अंदर के काम, बाहर के काम, और झाड़ू मार मार कर, पोछा मार मार कर, सारा कर कर के मैं बहुत परेशान हो रखी हूँ। और ये कब तक चलता है, अब तो खैर मौसम खुलने के बाद तो हर साल ही होता है, ऐसा नहीं है कि कोई पहली बार हो रहा है, लेकिन इस बार तो क्योंकि बिल्कुल फ्री हो गए ना, कोई टोका टाकी करने वाला नहीं है कि मम्मी मत करो बहुत हो गया, पापा मत करो बहुत हो गया। तो हम लोग एकदम काम करने के लिए फ्री हो चुके हैं कि जब तक थक नहीं जाते हैं तब तक हमारे काम ही चलते रहते हैं। और हर काम के पीछे मेरा काम तो कंटिन्यू रहता है, बिल्कुल एंड होता ही नहीं है। तो आज आप लोगों को काफ़ी मैंने टाइम ख़राब कर दिया ये सब दिखाकर, तो अब मैं आप लोगों से विदा लेती हूँ। ये काम तो चलता रहेगा, मिलते हैं फिर अगले व्लॉग में, तब तक के लिए bye bye, have a nice day.